तो मेरा तबीयत खराब हो गया है, इसलिए वॉइस में जो भी प्रॉब्लम आए थोड़ा आप मैनेज कीजिएगा, ठीक है। अपने फ़ोन की वैल्यूम आप इंक्रीज कर लीजिए, ठीक है ना, क्योंकि हो सकता है यहाँ पे वॉइस मेरा जो है लो आपको मिल सकते हैं, ठीक है, बिकॉज मेरा तबीयत सही नहीं है। हाँ ठीक है, देखिए यहाँ पे हम आपको क्या क्या सिखाएंगे पहले बता देते हैं। यहाँ पे हम आपको 12th biology से यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेके आए हैं, आपको सिखाएंगे, साथ ही लिखने का तरीका सिखाएंगे, आंसर लिखने की सही तरीका सिखाएंगे, जो कि बहुत से बच्चे मिस्टेक करते हैं आंसर लिखने में। देखिए अगर आप कितना भी टैलेंट क्यों ना है, लेकिन अगर आपको सही तरीके से बोर्ड कॉपी लिखने नहीं आता तो फिर शायद आप उम्मीद से कम नंबर ला सकते हैं, समझ रहे हैं ना। आप जितना उम्मीद लगा के बैठे हैं तो उसके लिए आपको बोर्ड कॉपी सही तरीके से लिखने होंगे, जो कि बहुत सारे बच्चे को नहीं आता है, ठीक है ना। हाँ, सबसे पहले आपको बोर्ड कॉपी इसी तरह से देखने को मिलेंगे, ठीक है। ये नॉर्मल कॉपी है जो कि घर में होते हैं, लेकिन बोर्ड कॉपी हमने बना लिया है। आपके पास यहाँ पे बोर्ड का जो प्रोफाइल होता है, जो लोगो होता है बोर्ड का, ये यहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे डॉट डॉट करके, जैसे बिहार बोर्ड से आप हैं, लाइक मान लीजिए सपोज सपोज आप बिहार बोर्ड से, तो यहाँ पे B S E B S A से डॉट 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 करके लिखे रहेंगे, बी एस ई और इस तरह से रहेंगे बी, ठीक है, मतलब कि बोर्ड पेपर में, ठीक है, बोर्ड कॉपी में। और यहाँ पे लोगो रहेंगे जो कि आपका एडमिट कार्ड में देखने को मिलता है ना, वो यहाँ पे रहेंगे, ठीक है। तो बस और कुछ नहीं है, बोर्ड पेपर बोर्ड कॉपी जो होता है ऐसे ही रहते हैं। ये थोड़ा आपको ये कम जो मिल रहा है चौड़ाई, ये ज़्यादा रहेंगे, ठीक। दोनों साइड से रेड पेन से लकीर खींचा हुआ रहता है, इसके बाहर आपको नहीं जाना होता है, ठीक है, बिकॉज एग्जामिनर इधर मार्किंग करते हैं कितने नंबर क्वेश्चन का मार्क बिठाना है, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए मेरा तबीयत जो खराब हो गया है ना, हम बोल नहीं पा रहे हैं सही से, समझ रहे हैं ना, बोलने में बहुत प्रॉब्लम हो रहा है, वो हम ही समझ रहे हैं। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन है इस तरह से हमने क्वेश्चन ले लिया। इससे पहले हमने एक और क्वेश्चन लिए थे, ये क्वेश्चन नंबर 2 है, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 2 है। देखिए ये क्वेश्चन है बीमारियों के रोगजनक का नाम लिखना है, ठीक है, चार को दिया है, चारों का लिखना है। तो जैसे जैसे हम यहाँ पे लिखेंगे सही तरीके से वैसे भी आपको लिखना है। सबसे पहले आपको बोर्ड एग्जाम में दो पेन लेके जाना है, एक ब्लैक पेन एक ब्लू पेन, ठीक है। न्यू पेन नहीं होनी चाहिए, 2 इंच खाली होना चाहिए, हम बार बार कहते जाते हैं। न्यू पेन रुक रुक के धुक धुक के चलते हैं, सही से उगते नहीं है, हाँ ज़्यादा नहीं बोलेंगे बिकॉज ऐसो भी हम बोल नहीं पा रहे हैं, मेरा तबीयत खराब है ना। देखिए सबसे पहले यहाँ पे लिखेंगे एक लाइन छोड़ के आप नंबर देखिए, आप नंबर 2 चल रहे हैं, नंबर 1 में आप लिखिएगा खंड ब, फिर लघु उत्तरीय प्रश्न, फिर नंबर 1 जैसे प्रीवियस वीडियो में बताए थे प्रश्न संख्या 2 है, तो 2 में आप सिर्फ यहाँ पे खंड ब और लघु उत्तरीय प्रश्न नहीं लिखना होता है, सिर्फ यहाँ पे डायरेक्ट लिखना है, ब्लैक पेन से यहाँ पे लिखना है प्रश्न 2 लिख देना है। जैसे जैसे हम लिखेंगे इसी तरह आपको लिखना है, ठीक है। और यहाँ पे इस तरह डॉट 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 मतलब डैश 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 देते जाना है और यहाँ पे वाट लगा देना है इस तरह से। और यहाँ पे ब्रैकेट में लिखना है 2, मतलब जितने अंक का रहेगा, 5 नंबर या रहेंगे तो 5 नंबर या 2 अंक स्तरीय प्रश्न। कुछ इस तरह से आपको इस तरह से करना है, ठीक है। ये ब्लैक पेन से करना है। ब्लैक पेन का यूज कहाँ कहाँ करना है और ब्लू पेन का यूज कहाँ कहाँ करना है, सब कुछ आपको हम बता रहे हैं। आप बने रहिए वीडियो पेन तक। टॉपर जी इसी तरह से लिखते हैं सही तरीके से, इसलिए वो टॉप कर जाते हैं। आप नहीं लिखते हैं इस तरह से, इसलिए आप टॉप नहीं कर पाते हैं, सीधी सी बात है और कुछ बात नहीं है। यहाँ पे लिखिएगा उत्तर, ठीक है, और कुछ नहीं करना। और यहाँ पे जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन जो है वैसे ही जैसे है यहाँ से लेके यहाँ तक छाप देना है, ठीक है। यहाँ पे लिखेंगे भाई निम्नलिखित या निम्नांकित जो भी है प्रश्न में जो जो है वही लिखेंगे। देखिए यहाँ पे आपके सामने हम चलिए यहाँ पे यहाँ पे रखते हैं, यहाँ पे लिखिए निम्नांकित जैसे है वैसे आपको लिख देना है। हैंड राइटिंग अच्छे से लिखना, अगर आपका हैंड राइटिंग अच्छा नहीं है तो मेरे जैसा लिखना है साफ साफ, ठीक है, हाँ, ताकि एग्जामिनर को और सभी को समझ में आए। निम्नांकित बीमारियों जैसे जैसे है वैसे वैसे लिख देना है। बीमारियों के रोग जनक का नाम, ठीक है। जब हम ट्वेल्थ में थे तो मेरा हैंड राइटिंग बहुत अच्छा बढ़ता था, अब उतना नहीं हो रहा है। इस तरह लिख के इस तरह से कर देना है, ठीक है ना, इस तरह से लिख देना है, ठीक। अब यहाँ पे क्या करना होता है, अंडरलाइन करना होता है, स्केल से आपको करना है, ठीक है। कुछ इस तरीके से अंडरलाइन, देखिए मेरा स्केल नहीं है ना तो प्रॉब्लम होता है, प्रॉब्लम होता है। तो कुछ आपको इस तरीके से अंडरलाइन, आपको ज़्यादा नहीं दाबना है कि ताकि पन्ना फट जाए, ऐसा कुछ भी नहीं करना, अंडरलाइन कर देना इस तरह से। अब देखिए ब्लैक पेन का भी और इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि ये सब क्वेश्चन जहां जहां टॉपिक है वो सब ब्लैक पेन पे होगा, आपका उत्तर सिर्फ ब्लू पेन से होगा, ठीक है। जैसे यहाँ पे अब हम लिखेंगे नंबर ए में क्षय रोग है। क्षय रोग को हम बता देता हूँ पहले, क्षय रोग को हम तपेदिक रोग भी कहते हैं, टीबी रोग भी कहते हैं, यक्षमा भी कहते हैं, ठीक है। हाँ, तो यहाँ पे जो है प्रश्न में वही लिख देते हैं इस तरह से, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। यहाँ पे लिखेंगे क्षय रोग। देखो हम चाहो तो यहाँ पे लिख के जो है ना आपको दिखा सकते थे, लेकिन यहाँ पे लाइव प्रूफ लिखेंगे ना तो आपका कॉन्फिडेंस हाई लेवल तक जाएंगे। हाँ जानते हैं, इस तरह से कर देना मेरे जैसा, आप सही तरीके से लिखना सीख जाएंगे। और यहाँ पर अगर आपका ज़्यादा पेज है तो इस तरह से लिखिएगा, पेन पेज कम है बोर्ड कॉपी में तो सटा सटा के लिखिएगा, ठीक है। हाँ, हालांकि ज़्यादा पेज ही रहते हैं, बहुत सारा बच्चा कहता है मेरा बहुत सारा पन्ना वहाँ पे खाली गया है, तो इससे अच्छा है थोड़ा फोल फोल लिख के, हाँ, कॉपी भी, ताकि एग्जामिनर को भरा हुआ मिले, समझ रहे हैं ना। इस तरह से लिख देना है। सी में जो है एड्स है, सी में इस तरह से लिख देना है भाई, इस तरह से। और डी में है कुछ इस तरह से लिख देना है, कुछ इस तरह से लिख देना है, कुछ इस तरह से। इतना हम ब्लैक पेन से यूज किए बिकॉज हमारा इतना क्वेश्चन ही थे, ठीक है। अब हम ब्लू पेन से यहाँ पे लिखेंगे, रोगजनक का नाम लिखने जा रहे हैं, ठीक है। तो अब ब्लू पेन से लिखेंगे क्योंकि अब जो हम लिखेंगे वो उत्तर लिखेंगे। हमारा प्रश्न जो टॉपिक रहेगा वो हमारा ब्लैक पेन से होगा, अब ब्लू पेन से उत्तर होगा। तो इसका जो रोगजनक का नाम है भाई क्षय रोग का, आई मीन टीबी रोग का, वो है माइकोबैक्टीरियम।
ट्यूबरकुलोसिस, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख लूँ, यहाँ पे माइकोबैक्टीरियम, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, ठीक है। इस पार आपको नहीं होना है, ध्यान से सुनिए। बोर्ड कॉपी जो रहेंगे वो थोड़ा चौड़ाई रहेंगे, यहाँ पे कम है चौड़ा, ठीक है, वो ज़्यादा रहेंगे, ठीक है। और आपको इस लकीर के पार नहीं होना है, नहीं अटे तो यहाँ पे लिख देना है। तो मेरे में तो चौड़ाई कम है लेकिन आप में ज़्यादा रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं। ट्यूबरकुलोसिस, ट्यूबरकुलोसिस तो मेरा नहीं अटा तो यहाँ पे आप में अट जाएंगे, ठीक है, बिकॉज चौड़ाई ज़्यादा रहेंगे। तो हम यहाँ पे लिख दूँ क्लोसिस, ठीक है, बस इतना ही लिखना है और कुछ नहीं करना। और फाइलेरिया का जो होता है वो होता है फाइलेरियोडी, यहाँ पे लिख दूं फाइलेरियोडी, कुछ इस तरह से लिखना होता है, ठीक है। अच्छा, एड्स का तो सभी जानते हैं, एच आई वी, ठीक है। और इसका पूरा नाम बात करूं तो ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस, ठीक है। एस से हो गया ह्यूमन और आई से हो गया हमारा एक तरह से इम्यूनो डिफिशियंसी और वी से हो गया वायरस ना। अच्छा, इतना ही काफ़ी है, इतना इनफ है, ठीक है, इतना इनफ है। अब दाग की बात करूं तो इसका तीन गो है, रोगजनक का नाम तीन गो है, तीन में से आप किसी एक को लिख देंगे तो काम बन जाएगा। हम यहाँ पे तीनों लिख देते हैं ताकि आपको जो भी याद करने में सुविधा हो वो कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे नंबर ए बी करके लिख देते हैं, ठीक, आपको जो भी सुविधा हो ध्यान में रख लीजिएगा। यह है ट्राइकोफाइटन, फाइटन, ये ई है, ठीक है, इस तरह से। और यहाँ पे बी में हम लिखूं माइक्रोस्पोरम, कुछ इस तरीके से। और सी में अगर हम लिखूं तो इपीडर्मोफाइटन है, एपीडर्मो या इपीडर्मो एक के हो, चलो ठीक है दोनों इस तरह से डर्मो और हमारा फाइटन, कुछ इस तरह से है, ठीक है। आपको जो सुविधा हो उसको ध्यान में रखिएगा। हाँ, इसको भी रख सकते हैं माइक्रोस्पोरम, ठीक है, बहुत ही इजी है पढ़ने में, तो आपको जो भी सुविधा हो किसी एक को रख सकते हैं। अब देखिए होने के बाद, होने के बाद बहुत सारे बच्चे अभी भी गलती करेंगे। तो सबसे पहले ब्लैक पेन हम यहाँ पे यूज किया, एग्जामिनर को सुविधा दिया, ठीक है। दो नंबर या क्वेश्चन है, टॉपिक हमारा ये है, रोगजनक हमारा ये बीमारी हमारा यहाँ पे है, रोगजनक ये है, ठीक है, वो समझ जाएंगे। अब लास्ट में क्या करेंगे, हो जाने के बाद इस तरह से अंडरलाइन कर देना है, इस तरह से ब्लैक पेन से अंडरलाइन कर देना है, कुछ इस तरीके से, ज़्यादा आपको नहीं दाबना है, स्केल से आपको करना है, ठीक है, इस तरीके से। और इसके लिए आप अभी से प्रयास कीजिए, तभी आप वहाँ पे अच्छे खासे परफॉर्मेंस कर पाएंगे। प्रयास करेंगे तो कटकुट नहीं होंगे, ठीक है। इसके लिए आप अभी से मॉडल पेपर या क्वेश्चन बैंक जैसे हो या कोई भी क्वेश्चन हो, घर में ही प्रयास कीजिए। अगर आप एक टॉपर जैसे कॉपी लिखेंगे तो आप टॉपर ना सही, लेकिन टॉपर के आसपास जरूर पहुंच जाएंगे, उसके नेबरहुड में जरूर पहुंच जाएंगे। आई मीन 400 प्लस नंबर लाने के लिए आप एलिजिबल हो जाएंगे।